शिलालेख। अब ये बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ का है? तो ध्यान रखेगा, बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही ज़िले में मिला। कहाँ पर मिला? सिरोही में मिला। और कब? 625 ईस्वी को। और इसकी जो लिपि है ये संस्कृत लिपि है और साथ में भी, साथ में ही इस लिपि की एक प्रकार की कुटिल लिपि है। कौन सी? जो बसंतगढ़ शिलालेख की लिपि है वो कैसी है? संस्कृत कुटिल लिपि है। और इसके अंदर बसंतगढ़ शिलालेख में किसका वर्णन मिलता है? मेवाड़ गुहिल वंश शिलादित्य का उल्लेख मिलता है। मेवाड़ के महाराजा गुहिलादित्य का इसमें उल्लेख मिलता है। अब देखो ऑप्शन सी के अंदर देखो यहाँ पर विराट शिलालेख लिख रखा है। अब यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन होता है कि ये विराट क्या है। विराट बेराटी है और बेराट सभ्यता कहाँ है? जयपुर के अंदर। कहाँ पर है? जयपुर के अंदर। तो ये विराट शिलालेख कहाँ का है? ये जयपुर का शिलालेख है। जयपुर से लगभग 30-35 किलोमीटर दूर है ये विराट, बेराट की पहाड़ियाँ, नाम सुना होगा आपने, तो वही है बेराट। पहले उसको विराट कहते थे, बाद में इसको बेराट कहा जाने लगा। तो इसका करेक्ट बेराट या विराट दोनों में, दोनों ही क्या है? सिमिलर है, समान है। अब बात करते हैं जो बेराट शिलालेख है, यहाँ के जयपुर के लगभग थोड़ी ही दूर यहाँ पर एक बीजक की डूंगरी है। कहां पर? जयपुर के अंदर। अब ध्यान रखना, बीजक की डूंगरी पर कैप्टन बर्ट के द्वारा एक शिलालेख खोजा गया। कौन सा था? जयपुर में बीजक की पहाड़ी पर कैप्टन बर्ट के द्वारा एक शिलालेख खोजा गया। और सबसे इंपॉर्टेंट शिलालेख है, उसका तो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। बारबू शिलालेख खोजा गया किसके द्वारा? कैप्टन बर्ट, बर्ट के द्वारा। कहां पर? जयपुर के अंदर विराट बैराट अर्थात डूंगर की पहाड़ी पर यह शिलालेख खोजा गया। कौन सा? बारबू शिलालेख। तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जल्दी से चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो जल्दी से जुड़ जाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, सोमदेव सूरी की इनमें से कौन सी रचना है? सोमदेव सूरी की इनमें से कौन सी रचना है? कमेंट करके बताइए। सोमदेव सूरी की इनमें से कौन सी रचना है? Option A Prithviraj Vijay, option B Sangarhar, option three Lalit Vigraharaj, option four Kannada Dev Prabandh. बताइए जल्दी से आंसर इसका। क्या बात है, जुड़ नहीं रहे हो? जल्दी से जुड़िए और अपने दोस्तों को बताइए कि आज राजस्थान के ऐतिहासिक स्रोत की मॉक टेस्ट सीरीज शुरू हो चुकी है।
सोमदेव सूरी की इनमें से कौन सी रचना है? आपके सामने option A Prithviraj Vijay, option B Sangarhar, option three Lalit Vigraharaj और ऑप्शन फोर कान्हड़देव प्रबंध। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ जल्दी से। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ललित विग्रहराज किसकी रचना है? सोमदेव सूरी की रचना है। ललित विग्रहराज किसकी रचना है? सोमदेव सूरी की रचना है। अब यहाँ पर बात आती है कि पृथ्वीराज विजय ये किसकी रचना है? पृथ्वीराज विजय किसकी है? जयानक की। तो जयानक के द्वारा लिखी गई है पृथ्वीराज विजय। अमरे जो आपका अजमेर साम्राज्य था जिसके अंदर पृथ्वीराज चौहान के साम्राज्य का पूरा विस्तार मिलता है, किसमें? पृथ्वीराज विजय के अंदर। और ये किसने लिखी थी? जयानक ने लिखी थी। फिर बात करते हैं कान्हड़देव प्रबंध। ये जो कानड़ कान्हड़देव प्रबंध है ये किसने लिखा था? ये पद्मनाभ ने लिखा था। किसने? पद्मनाभ ने। और इसमें किसका वर्णन मिलता है? अलाउद्दीन खिलजी और कान्हड़देव प्रबंध जो प्रबंध है इसके युद्ध का वर्णन मिलता है। किसमें? कान्हड़देव प्रबंध के अंदर। अब दोस्तों बात करते हैं आगे, तो जल्दी से जुड़ जाइए, अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं और सभी एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके लिए काफी लाभकारी साबित होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो हम अगले क्वेश्चन की ओर आ चुके हैं। बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ है? तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए कि बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ है? बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ है? दोस्तों जल्दी से आंसर दीजिएगा, बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ है? बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ है? बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ स्थित है? आपको आंसर देना है। Option A Chittor, option B Ajmer, option C Sirohi, option D Jaipur. तो चार ऑप्शन है आपके सामने, तो चारों में से कोई एक इसका राइट है। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा कि बसंतगढ़ शिलालेख कहाँ स्थित है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही में स्थित है। तो चलते हैं दोस्तों आगे, आगे हम चलते हैं। जल्दी से अपने दोस्तों को तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है स्क्रीन पर, वो कौन सा प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की भागीदारी या सॉरी जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा? वो कौन सा प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये कि वो कौन सा प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा। Option A C K F Walther, C K F Walther, option B Max Weber, option C John McCallum और ऑप्शन फोर है आपका कर्नल जेम्स टोड। तो जल्दी से बताइए, चार ऑप्शन है आपके सामने। वो कौन सा प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा? आपके सामने चार ऑप्शन है, जल्दी से बताएँ इसका क्या आंसर होगा। चलो दोस्तों बता देते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा option four, colonel James Tod. कौन था? कर्नल जेम्स टोड ही था जो प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा। दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इनको आप चाहे तो अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी। तो आपको आंसर बताना है इसका। रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी। ऑप्शन ए पंजाब में, ऑप्शन बी पूर्व उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी सौराष्ट्र में, ऑप्शन डी राजस्थान में। तो जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या होगा। रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी सौराष्ट्र। क्या होगा इसका आंसर? सौराष्ट्र। सौराष्ट्र के अंदर रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी। तो दोस्तों आगे बात करते हैं।
जल्दी से दोस्तों आप शेयर नहीं कर रहे हैं, शेयर कीजिए और दबा के शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है, चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञान किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ? चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञान किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ? Option A Bagor, option B Berat, option C Nagar, option D Naliyasar. क्या होगा आंसर इसका? चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञान किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ? Option A Bagor, option B Berat, option C Nagar, option D Naliyasar. जल्दी से बताएँ इसका करेक्ट आंसर। चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञान किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी नलियासर। अब बात आती है कि नलियासर कहाँ है? नलियासर है आपका चित्तौड़गढ़ के अंदर। कहाँ है? चित्तौड़ के अंदर। अब बात आती है कि नगरी, तो नगरी सभ्यता कहाँ की है? सॉरी सॉरी आपका नलियासर जयपुर के अंदर है, जो नगर है नगरी सभ्यता यह है चित्तौड़गढ़ के अंदर। अब बेराट, बेराट का पहले बता चुके हैं, बेराट कहाँ है? जयपुर के अंदर। और बागोर, बागोर भीलवाड़ा, ठीक है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आपका अगला क्वेश्चन आ रहा है, तो जल्दी से शेयर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? आपके सामने option A G H Oja, option B Shyamal Das, option D Dasharath Sharma, option, option C Dasharath Sharma, option D Dayaram Sahni. तो आपको करेक्ट आंसर बताना है कौन सा होगा इसमें। निम्नलिखित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? Option A G H Oja, option B Shyamal Das, option C Dasharath Sharma, option D Dayaram Sahni.
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, दशरथ शर्मा ने। क्या कहा? दशरथ शर्मा ने ही कहा था कि इतिहास वेदा ने, मतलब जो तृतीय राजधानी किसने कहा? दशरथ शर्मा ने। किसकी? कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी किसने कहा? दशरथ शर्मा। अब दोस्तों आपके सामने पहला ऑप्शन आ रहा है जीएच ओझा। तो जीएच ओझा कौन है? यह है आपके डॉक्टर गौरी शंकर ओझा। कौन है? डॉक्टर गौरी शंकर ओझा। इन्होंने सिरोही के इतिहास के बारे में लिखा। किसके इतिहास के बारे में लिखा? सिरोही के इतिहास के बारे में लिखा। और डॉक्टर गौरी शंकर ओझा ये अपना गुरु किसे मानते हैं? श्यामल दास को अपना गुरु मानते हैं। किसे? श्यामल दास को अपना गुरु मानते हैं। फिर आगे बात आती है दयाराम साहनी। तो दयाराम साहनी कौन थे? जिन्होंने सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता की खोज करने वाले कौन थे? दयाराम साहनी थे। तो आपको पता चल गया होगा कि दयाराम साहनी कौन थे? सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता की खोज करने वाले। और जीएच ओझा के गुरु श्यामल दास। अब दोस्तों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। महाभारत काल के अवशेष कहां पर मिले? महाभारत काल के अवशेष कहां पर मिले? महाभारत काल के अवशेष कहां पर मिले? आपके सामने ऑप्शन ए अलवर के निकट बेराट और भरतपुर के निकट नौह पर। नौह कहां है? भरतपुर में। ठीक है, अलवर के निकट बेराट और भरतपुर के निकट नौह पर। और option B Mount Abu, option C Naliyasar, option आपका फोर है रन्ना। तो जल्दी से इसका करेक्ट आंसर बता दीजिएगा। महाभारत काल के अवशेष कहां पर मिले? क्या बात है, आंसर नहीं दे रहे हो, जल्दी से आंसर दो और अपने दोस्तों को शेयर करो, जितना ज्यादा हो सके शेयर करो। आपको बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे, लगभग 1500 क्वेश्चन प्लस की सीरीज चलेगी पूरे राजस्थान जीके की। जल्दी से आंसर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो शेयर। महाभारत काल के अवशेष कहां पर मिले? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, अलवर के निकट बैराट और भरतपुर के निकट नौह में। किसके साक्ष्य मिले या किसके अवशेष मिले? महाभारत काल के अवशेष मिले। किसके? महाभारत काल के अवशेष मिले। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो जल्दी से शेयर कीजिएगा दोस्तों, शेयर करें।
अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका के लेखक थे। नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका के लेखक थे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका के लेखक थे। चलो बताओ, option A Banabhatta, option B Visakhadatta और option C Vatsyayana, option D Harshavardhana. चलो बताओ इसका आंसर बताओ। अशोक गहलोत जी ए ऑप्शन इसका नहीं है। अच्छा पिछले का था। चलो इसका बताओ अशोक जी, इसका बताइए आंसर। नागानंद रत्नावली, नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका के लेखक थे। आपको लग रहा है क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं? अशोक जी जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा और अपने दोस्तों को कहिएगा। Option A Banabhatta, option B Visakhadatta, option C Vatsyayana, option D Hansvardhan, Harshavardhana. इसका सी नहीं है, इसका ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा आपके ऑप्शन डी हर्षवर्धन। नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका के लेखक हैं हर्षवर्धन। तो अशोक जी फैन ग्रुप आपका ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी हर्षवर्धन। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, जल्दी से शेयर करते रहे। अब आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ चुका है। वह उत्खनित प्राचीन सभ्यता, वह उत्खनित प्राचीन सभ्यता स्थल जहाँ से प्राप्त अधिकांश पात्रों पर लाल रंग के डिजाइन मिले हैं। है नहीं इंपॉर्टेंट? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और सारे के सारे एग्जाम में आ रखे क्वेश्चन है। वो उत्खनित प्राचीन सभ्यता स्थल जहाँ से प्राप्त अधिकांश पात्रों पर लाल रंग के डिजाइन मिले हैं। आपके सामने option A Rang Mahal, option B Kalibangan, option C Ahar, option D Ganeshwar. तो जल्दी से बताएँ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वो प्राचीन सभ्यता स्थल जहाँ से प्राप्त अधिकांश पात्रों पर लाल रंग के डिजाइन मिले हैं।
जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? चलो बता देते हैं, इसका करेक्ट आंसर है option A Rangmahal. Correct answer क्या होगा? रंगमहल। अब मुझे ये बताओ रंगमहल कहाँ है? रंगमहल बागौर के भीलवाड़ा में रंगमहल है और कालीबंगा हनुमानगढ़ ज़िले में है। आहाड़ उदयपुर, यहाँ पर गणेश्वर कहाँ पर है? सीकर के अंदर है। कहाँ पर है? सीकर के अंदर है। देखिए आहाड़ इसका करेक्ट आंसर नहीं है, इसका करेक्ट आंसर है रंगमहल। और आहाड़ ये आपके उदयपुर के अंदर है और गणेश्वर सीकर के अंदर है, कालीबंगा हनुमानगढ़ ज़िले में और रंगमहल बागौर भीलवाड़ा के अंदर रंगमहल है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बहुत ही अच्छा प्रयास कर रहे हो, अपने दोस्तों को शेयर करते रहे। दीपक नाथ जी आपका स्वागत है। दीपक नाथ जी आपका स्वागत है। अगला क्वेश्चन आ चुका है। राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन 1934 में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान है। परबतसर जो तहसील है कहाँ का है बताइए? राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन 1934 में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान है परबतसर तहसील का। कौन सा क्षेत्र है? दीपक जी बताइए, दीपक नाथ जी बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर इसका? दीपक जी करेक्ट आंसर बताइए इसका, आपके उधर का ही है। अशोक गहलोत फैंस आप भी बताइए क्या हुआ, आंसर नहीं दे रहे हो। ट्राई करते रहे, आ नहीं रहा है कोई बात नहीं, परंतु आप मैसेज टाइप करते रहे। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? आपके सामने चार ऑप्शन है, कुराड़ा, किनसरिया, कालेटड़ा और कितलसर। क्या बात है, पहली बार क्वेश्चन आया है क्या ऐसा? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कुराड़ा, यानी राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन 1934 में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान कौन सा है? कुराड़ा। और तहसील। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ऑप्शन ए वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका दीपक जी, कुराड़ा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, दोहरी रक्षा परसवीर के साक्ष्य राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए? चलो बताओ इसका आंसर। दोहरी रक्षा परसवीर के साक्ष्य राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए? ऑप्शन ए बालाथल सभ्यता, ऑप्शन बी कालीबंगा सभ्यता, ऑप्शन सी ओशियाना सभ्यता, ऑप्शन डी गणेश्वर सभ्यता। तो जल्दी से इसका करेक्ट आंसर बताएँ।
जल्दी से इसका दीपकनाथ ए, ये पिछला है, चलो इसका आंसर बताए दीपक जी। दीपक नाथ जी इसका आंसर बताए, दोहरी रक्षा परसवीर के साक्षी राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए? जल्दी से बताए इसका करेक्ट आंसर। क्या वाह, ट्राई करें आप, बार बार इसको टाइपिंग करते रहे। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, कालीबंगा सभ्यता में दोहरी रक्षा प्रस्तुति के साक्षी राजस्थान की कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त हुए। और कालीबंगा क्या कहां पर है? कालीबंगा है आपका हनुमानगढ़ जिले में। क्या बात है, आंसर नहीं दे रहे हो। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों को शेयर करते रहे, बताते रहे कि आपको क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, पोथी खाना जयपुर। ये क्वेश्चन आप बता दीजिएगा, एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। पोथी खाना जयपुर पुस्तक प्रकाश जोधपुर। अब देखो क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन याद हो रहे हैं, पोथी खाना जयपुर और पुस्तक प्रकाश जोधपुर। तो यानी पुस्तक प्रकाश कहाँ है? जोधपुर में है, और पोथी खाना जयपुर। देखो पोथी खाना जयपुर।